नमस्कार, welcome to HP Amit education. Short classes जो कि डाटाबेस हमारी आजकल चली हुई हैं, इसमें ये फोर्थ वीडियो रहेगी। जिन्होंने प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं वो जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें हम एजुकेशन से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट डाटा बनता है वो सारा डिस्कस करेंगे। आज की क्लास मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आगे आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपको मिल सकें। सबसे पहले हम एक ओवरऑल व्यू देखते हैं लिटरेसी रेट का। हिमाचल प्रदेश में देखो किस तरीके से क्वेश्चन यहाँ पर बनते हैं कि 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग हिमाचल प्रदेश में टोटल लिटरेसी रेट कितना है, तो यहाँ पर आप ऑलमोस्ट सभी जानते हैं कि 82.80% है। बट कंपैरिजन में भी क्वेश्चंस बनते हैं, मेल फीमेल भी साथ में मेंशन किया गया है। मेल का जो लिटरेसी रेट है लगभग 89.53% है और जो फीमेल है उनका जो लिटरेसी रेट 75.93% बनता है। इनके बीच का भी डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कि मेल और फीमेल की जो लिटरेसी रेट है उनके बीच डिफरेंस कितना है। आप माइनस करेंगे तो ये लगभग 13.60 के बराबर बनेगा। और लास्ट जो सेंसस था 2001, उसके अकॉर्डिंग जो ओवरऑल लिटरेसी रेट इंक्रीज हुई है वो भी आपको पता होना चाहिए। 2001 के अकॉर्डिंग 76.48% हिमाचल प्रदेश की लिटरेसी थी। तो कंपैरिजन करें तो लगभग 6.32% जो इंक्रीज 2011 के सेंसस के अकॉर्डिंग यहाँ पर हुआ है। डीप क्वेश्चन आजकल पूछे जा रहे हैं, तो ये डाटा भी आपको कंपैरिजन में पता होना चाहिए। नेक्स्ट 1951 के अकॉर्डिंग भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। 1951 में हिमाचल प्रदेश सी श्रेणी का राज्य बना था, तो उसमें हिमाचल प्रदेश की लिटरेसी 7.98% थी। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट डाटा, आप मेल फीमेल भी एक बार नजर यहाँ पर मार सकते हैं। और उसके बाद 1971 का आपको पता होना चाहिए, क्योंकि 1971 में हिमाचल प्रदेश स्टेटहुड बना था, तो उसमें हिमाचल प्रदेश की जो लिटरेसी थी वो थी 31.71%। अभी जो 2011 का सेंसस है इसमें सबसे ज्यादा लिटरेसी है 82.80%। बाकी कंपैरिजन में भी आप एक बार जो है वो डाटा नोट डाउन कर सकते हैं। ग्राफ भी देख सकते हैं। अभी 2011 और 1951 के अकॉर्डिंग देखें तो काफी ऊपर की तरफ जो ग्राफ गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाटा जो कि आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट देखें यहाँ पर रूरल और Urban में भी यहाँ पर लिटरेसी डिवाइड करी गई है। रूरल और Urban के अकॉर्डिंग भी कुछ मेन डाटा आपको पता होना चाहिए। जैसे कुछ डाटा हमने अभी नोट डाउन कर लिया कि 82.80% हिमाचल प्रदेश की ओवरऑल लिटरेसी है। मेल फीमेल हमने नोट डाउन कर लिया। अभी देखें रूरल और Urban में यहाँ पर सारे डिस्ट्रिक्ट मेंशन किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा और सबसे कम आपको पता होना चाहिए। और जो बड़े एग्जाम्स हैं जैसे एच एस अलाइट या फिर जो क्लास वन क्लास टू के एग्जाम हैं वो कंपैरिजन में यहाँ पर असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर भी बना सकते हैं। और इसके नीचे जो एग्जाम आती हैं टीजीटी पीजीटी, तो उनको एक मोटे तौर पर सबसे बड़ा सबसे छोटा पता होना चाहिए और एक ओवरऑल जो उनको पता होना चाहिए। ठीक है, तो सभी एग्जाम्स के लिए ये डाटा इंपॉर्टेंट है।
सबसे पहले देखें Rural का डाटा, जो ग्रामीण लिटरेसी है उसमें जो ओवरऑल लिटरेसी बनती है वो बनती है 81.90, ठीक है। और जिसमें मेल और फीमेल देखें तो 89.1% जो है वो जो ग्रामीण में मेल लिटरेसी यहाँ पर बताई गई है और फीमेल की 74.6% जो बताई गई है, ठीक है। तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है जो टोटल के अकॉर्डिंग। और Urban लिटरेसी में, Urban लिटरेसी जो ओवरऑल Himachal Pradesh की है वो 91.10%, तो ओवरऑल तो आपको पता होना ही चाहिए। और मेल और फीमेल में देखें तो मेल में 93.40% जो वो मेल लिटरेसी शहरी की बनती है और फीमेल में 88.4% बनती है। तो एक बार जो ओवरऑल डाटा है इसको ध्यान से नोट डाउन कर लेना, जिनके एजुकेशन फील्ड के एग्जाम्स हैं, मोस्टली एजुकेशन फील्ड में ही हमारी क्लासेस रहती हैं, तो ये सारा ही डाटा जो उनके लिए इम्पोर्टेंट है। बीच में कुछ डाटा और इम्पोर्टेंट रहता है, जैसे Rural में देखें कि 59.70% फीमेल लिटरेसी डिस्ट्रिक्ट चंबा में सबसे कम है और सबसे ज्यादा फीमेल लिटरेसी कहाँ पे है? ज्यादा Rural जो लिटरेसी है वही एग्जाम में पूछी जाती है, क्योंकि Himachal Pradesh में 90% के करीब ग्रामीण एरिया ही बनता है। हमीरपुर की लिटरेसी रेट फीमेल में 82.10% है, ठीक है। और Urban का भी आप देख लें, Urban एरिया लाहौल स्पीति और किन्नौर में बनता नहीं है, तो यहाँ पर लिटरेसी भी मेंशन नहीं की गई है। बाकी फीमेल में सबसे कम Urban में जो लिटरेसी है वो मेंशन करी गई है ऊना की 83.1%। ज्यादातर फीमेल का ही पूछा जाता है, और भी आप यहाँ से डाटा कंपैरिजन में करना चाहें तो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो लिटरेसी है डिस्ट्रिक्ट वाइज डाटा देख लें परसेंटेज में, सबसे ज्यादा लिटरेसी रेट हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का 88.15% और सेकंड नंबर पे ऊना, ऊना का 86.53% स्टार्टिंग के हाईएस्ट में आप देखें, और लोएस्ट में चंबा का, चंबा का लिटरेसी रेट 72.17% है और उसके बाद आता है लाहौल स्पीति, लाहौल स्पीति का लगभग 76.81% है। तो डिस्ट्रिक्ट वाइज भी लिटरेसी मेन मेन स्टार्टिंग के दो बड़े डिस्ट्रिक्ट और सबसे कम लिटरेसी वाले दो डिस्ट्रिक्ट, ये आपको कम से कम पता होना चाहिए। नेक्स्ट बड़े एग्जाम्स के लिए SC और एसटी का डाटा। SC और एसटी Himachal Pradesh में देखें तो ओवरऑल सबसे पहले देखते हैं SC का। SC का जो ओवरऑल लिटरेसी रेट है वो है 78.9%, जिसमें मेल फीमेल का देखें तो मेल का है 86.2% और फीमेल का है 71.5%। तो ओवरऑल में ही आप नोट डाउन करें, बाकी डिस्ट्रिक्ट वाइज भी आप कंपैरिजन करना चाहें तो कंपैरिजन कर सकते हैं। जो बड़े एग्जाम्स हैं क्लास वन क्लास टू, वहां पर यहाँ से डीप क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं।
ST का देखें तो ST की पॉपुलेशन हिमाचल प्रदेश में कम है। ओवरऑल जो लिटरेसी रेट है ST की वो 73.6 परसेंट, जिसमें मेल की 83.2 परसेंट और फीमेल की 64.2 परसेंट। स्क्रीनशॉट ले लेना इसका। जो SC ST वाले स्टूडेंट्स पूछते हैं कि हमें ये डाटा कहाँ पे मिलेगा, तो ये सारा डाटा यहाँ पर हमने डिस्ट्रिक्ट वाइज मेंशन किए हुआ है। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो कमेंट में जरूर हमें बताएं कि सीरीज और आगे कंटिन्यू करें, और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब किया है वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वीडियो की रीच बढ़ सके और हम भी मोटिवेट हो सकें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। नेक्स्ट हमने कुछ की की पॉइंट लिए हैं economy survey 2023-24 से। बाकी डिटेल में वीडियो ऑलरेडी हम पहले बना चुके हैं इकोनॉमिक सर्वे से रिलेटेड। हिमाचल प्रदेश में ओवरऑल जो स्कूल हैं यहाँ पर जो आप देखें प्राइमरी स्कूल्स मेंशन किए गए हैं कि लगभग दस हज़ार तीन सौ सत्तर टोटल प्राइमरी स्कूल हैं और लगभग 1850 मिडिल स्कूल्स हैं और 960 हाई स्कूल्स हैं। ये डाटा एग्जाम में पूछा नहीं जाता है, बट फिर भी आपको एक आइडिया जो होना चाहिए कि हिमाचल प्रदेश में कितने स्कूल्स हैं। ओवरऑल जो परसेंटेज है लिटरेसी की वो आपको हमने ऑलरेडी बता दी है, बट यहाँ पर एक सर्वे हुआ है जिसे बोलते हैं national family health survey, short में बोलते हैं एन एफ एच एस। उनके द्वारा सर्वे करवाया गया है 2019 और 21 के बीच में। उसकी रिपोर्ट के अनुसार अभी हिमाचल प्रदेश में जो लिटरेसी रेट है ये लगभग 93.3% के करीब है। तो इन सर्वों के अकॉर्डिंग भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार बन जाते हैं और मेल और फीमेल की भी बताई गई है, जिसमें मेल की बताई गई है कि 94.9% के करीब अभी लिटरेसी है और फीमेल की 91.7% के करीब हिमाचल प्रदेश में लिटरेसी है और इनके बीच अभी डिफरेंस लगभग 3.2 का है। तो जो न्यू सर्वे करवाए जाते हैं अलग अलग एजेंसीज के द्वारा, तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। मेन डाटा सेंसस का ही रहता है जो आप ऑलरेडी काफी टाइम से नोट डाउन कर रहे हैं, तो इसको भी आप ध्यान में रखें। इनके साथ साथ बहुत सी स्कीम्स एजुकेशन फील्ड में इंप्लीमेंट हुई हैं। एक नई स्कीम जो अभी 2024 में ही इंप्लीमेंट हुई है, ये स्पेशली सरकारी स्कूलों की जो व्यवस्था है उसको सुधारने के लिए नई स्कीम जो गवर्नमेंट लेके आई है। अपना विद्यालय the Himachal school adoption programme, Hindi में बोला जाता है इसे अपना विद्यालय हिमाचल स्कूल दत्तक ग्रहण कार्यक्रम की जो मेन मेन हस्तियां हैं प्रदेश में, अगर वो सरकारी स्कूलों को अडॉप्ट करना चाहें तो अडॉप्ट कर सकते हैं। तो कब इसकी अधिसूचना आई? 3 जनवरी 2024 को। इनके अलावा बहुत सी स्कीम्स हैं, वो भी हम आपको अपडेट करेंगे कुछ दिनों में। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और जिन्होंने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।